हेलो मेरे प्यारे बच्चों, क्या हाल चाल? बढ़िया सब, उम्मीद है आप सभी अच्छे होंगे और तैयारी भी एकदम जबरदस्त तरीके से चल रही होगी। बच्चों अब ये जो समय है ना, यही वो समय है कुछ कर गुजरने का। इसी क्षण में आपको अपने आप को साबित करना होगा। भैया आपको औरों से नहीं बल्कि खुद से आगे भागना है, किसी और से अपना भी तुलना करो ही नहीं कि हाँ फलाने का लड़का इतना पढ़ता है, ढिकाने का लड़का इतना पढ़ता है, मैं क्या पढ़ रहा हूँ, या फिर वो बड़ा तेज है यार, अरे जाने दो, होगा कैसे होगा। कुछ नहीं करना भैया, केवल ये समझना कि मुझे खुद से आगे रहना है और मुझे क्या करना है, टॉप करना है, 90 प्लस स्कोर करना है और इसके लिए हम तो आपके साथ लगे ही हैं, ठीक है ना। तो भैया आज के इस वीडियो में इंग्लिश प्रोज के अंदर first chapter the last lesson, अंतिम अध्याय, इस चैप्टर के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर को देखेंगे। और जितने भी क्वेश्चन आंसर हैं भैया, ये आपके बोर्ड एग्जाम में बार-बार रिपीटेड क्वेश्चन हैं। इसमें से आज जो देखेंगे 2 से 3 क्वेश्चन तो ऐसे हैं हर साल पूछे जाते हैं। तो आज की ये वीडियो बड़ी ही भैया मस्त होने वाली, एकदम लाजवाब क्लास होने वाली आज की, इसलिए बच्चों वीडियो को कंप्लीट देख लीजिएगा। और साथ में आपको नोट्स भी बनाते चलना है, भले ही आपके पास कोई मतलब ऐसा नहीं कि हाँ कोई अच्छा सा हो नोट्स जिसमें मतलब जो महंगा वाला हो, ऐसा कुछ भी नहीं है। जो भी रफ कॉपी है इधर उधर का है, बस उसी में छापते चलो, बस इतना कि भाई ऐसा लिखो कि पढ़ सकना, भाई बाद में पढ़ सको ठीक ठाक तरीके से, बस कोई राइटिंग नहीं, कोई कलर नहीं कि दुनिया भर का लिखो, नहीं, बस घसीटते चलो, ठीक है ना। चलिए तो देख लेते हैं the last lesson के जितने भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर हैं। आपको भैया ज्यादा नहीं, हम बच्चों आज 5 करवाएंगे, ठीक है। और ये जो 4 नंबर वाले क्वेश्चन हैं शॉर्ट क्वेश्चन, ये एकदम फिक्स हो जाएंगे आपके, इतना याद रखना। चलिए देखते हैं, ठीक, क्योंकि 4-4 नंबर का 8 नंबर का क्वेश्चन आपका शॉर्ट वाला पूछा जाएगा, यानी 2 क्वेश्चन, लॉन्ग वाला एक पूछा जाएगा, ठीक है ना वो। चलिए चलिए तो बच्चों इसके क्वेश्चन आंसर को समझने से पहले आप थोड़ा मिनटों में कहानी सुन लीजिए। जिन भी स्टूडेंट को नहीं पता कि इस चैप्टर में क्या कुछ है, किस बारे में कहा गया, तो भैया जानना भी तो जरूरी है। बच्चों ये कहानी जो है ना, ये देशभक्ति की भावना को दर्शाती है, मातृभाषा के महत्व को दर्शाती है कि यहाँ पर क्या है कि अगर हम बात करें तो अपनी भाषा से कितना ज़्यादा प्रेम होता है, अपने जन्मभूमि से कितना प्रेम होता है, इस बारे में है। इस कहानी के मेन जो सूत्रधार हैं वो एम हेमल हैं, ठीक, जो एक ऐसे स्कूल में पढ़ाते हैं जो स्कूल क्या है, अल्सास व लारेन क्षेत्र में स्थित होता है। और वहां पर पर्सिया सेना का भैया क्या होता है, आक्रमण होता है और वो कब्जा कर लेते हैं स्कूल को। और वहां के टीचर से बोल देते हैं कि अब तुम लोग छुट्टी करो भाई, बहुत हो गया ड्रामा, पढ़ा लिया बहुत, अब क्या है स्कूल से छुट्टी कर दो। अब यहाँ पर कोई फ्रेंच यानी जो फ्रांस लैंग्वेज है, कोई भी फ्रेंच लैंग्वेज अब नहीं चलेगी। अब यहाँ पर नेक्स्ट डे से मतलब नए टीचर आएंगे और वो नए टीचर अब जर्मन लैंग्वेज पढ़ाएंगे।
ठीक, तो ये इतना कुछ कहा जाता है। तो कहीं ना कहीं भैया अगर आप कहीं पर हैं तो आपको अपनी भाषा से प्रेम होगा और यकीनन होगा भाई, क्योंकि आपको जितना अपने मातृभूमि से प्यार है उतना ही ज़्यादा अपने भाषा से भी प्यार है। तो यही सब कुछ इस कहानी में है। अब इतना समझ में आ गया बच्चों। चलिए डायरेक्टली अब क्वेश्चन पे आते हैं। भैया कह रहा कि what did M Hamel say about the French language. कह रहा है कि एम हैमेल ने फ्रेंच भाषा के बारे में क्या कहा था। ध्यान से समझिएगा कि M Hamel called French the most beautiful language in the world. कि जो एम हैमेल हैं इन्होंने फ्रेंच भाषा को इस वर्ल्ड का सबसे यानी सबसे खूबसूरत भाषा, इसको सबसे सुंदर भाषा कहा। और कह रहा अकॉर्डिंग टू हिम, उनके अनुसार इट वाज द क्लियरेस्ट, मतलब एकदम स्वच्छ साफ सुथरी, एंड द मोस्ट लॉजिकल, और क्या है अत्यधिक लॉजिकल यानी तार्किक भाषा है। इन्होंने या इनके अनुसार ये जो फ्रेंच भाषा है एकदम स्पष्ट और एक तार्किक भाषा है यानी लॉजिकल भाषा है, ठीक है ना। आगे कह रहा है ही वांटेड, वह चाहते थे, टू पीपल यानी लोगों से, ऑफ फ्रेंच यानी फ्रांस के, टू गार्ड इट इसकी रक्षा करें, एमंग देमसेल्व्स, ठीक है, यानी स्वयं, एंड नेवर फॉरगेट इट और कभी ना भूलें। यानी वो चाहते थे कि फ्रांस के लोग स्वयं का क्या करें, इस अपनी यानी भाषा को यानी मातृभाषा को क्या करें भैया, सुरक्षित रखें और इसे कभी भी ना भूल पाएं। तो देखा ना बच्चों कितना सिंपल सा वर्ड्स यहाँ पर इस्तेमाल किया गया है कि कोई भी स्टूडेंट हो आराम से लिख सकता है। हमने क्या बताया बबुआ, क्या बोल रहा है कि एम हैमेल ने फ्रेंच भाषा को मोस्ट ब्यूटीफुल यानी सबसे सुंदर भाषा कहा। कहां पर? इन द वर्ल्ड यानी संसार। तो संसार की सबसे खूबसूरत भाषा कहा किसे? फ्रेंच को। फिर इन्हों, इनके अनुसार, इनके अनुसार जो फ्रेंच भाषा है वो क्लियरेस्ट यानी एकदम साफ सुथरी भाषा है, एंड मोस्ट लॉजिकल लैंग्वेज, और क्या है, अत्यधिक तार्किक यानी तर्क से भरी हुई भाषा है। ये चाहते थे कि लोग क्या है, स्वयं लोग जो हैं स्वयं इस फ्रांस, जो फ्रांस है, फ्रांस की भाषा की क्या करें, सुरक्षा करें और क्या करें भैया, इसको कभी भी ना भूलें। ये था, ठीक है ना। तो समझ में आ गया। अगर हम इसको बात कर लें भैया तो ये आपका 2022 में बच्चों, 23 में भी और 24 में भी पूछा गया है। तो ये कह सकते हैं कि ये वेरी इंपॉर्टेंट आपका क्वेश्चन आंसर हो जाता है, ठीक है ना। चलिए जल्दी से इसको स्क्रीनशॉट कर लीजिए बाबू, फिर उसके बाद हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन आंसर पर।
हो गया भैया, चलिए आगे चलते हैं। एकदम आज आपको हम मगन करके छोड़ेंगे, है ना, एंजॉय करते हुए पढ़िएगा। पढ़ाई को कभी भी अगर बोझ समझकर पढ़ोगे बच्चों तो हमेशा उसी तले दबे रहोगे। पढ़ाई एक बोझ नहीं है, ना तो कोई समझौता है, ठीक है ना। बस यूं समझिए कि बस दिल लगी के साथ पढ़ना है, मजे में पढ़ना है, तभी आनंद आएगा, ठीक है ना। देखिए दूसरा क्वेश्चन रसगुल्लों क्या बोल रहा है कि whom did M Hamel blame, कि एम हेमेल ने किसे ब्लेम किया। ब्लेम का मतलब दोष करना, मतलब दोष देना। फॉर नॉट पेइंग मतलब ना अदा करने के लिए, प्रॉपर अटेंशन यानी ठीक, मतलब प्रॉपर यानी ठीक तरीके से, अटेंशन यानी ध्यान, to the study of French यानी फ्रेंच के, ठीक है ना। तो देखिए क्वेश्चन का मतलब है कि एम हेमेल ने फ्रेंच के अध्ययन पर उचित ध्यान ना देने के लिए किसे दोषी ठहराया था, ठीक है। तो ये क्वेश्चन भी बात करें बच्चों तो ये आपका अगर हम बात करें भैया 2021 में भी आया था, 22 में भी आया था, 23 में भी आया था, 24 में, ठीक। ऐसा नहीं कि हम अपने मन से लिख रहे हैं, ठीक है। तो आप इसको खुद आप क्वेश्चन पेपर उठाइए, ठीक, इन ईयर के, और उसके बाद खुद मालूम पड़ जाएगा। हो सकता है कि आपको ऐसा लगे कि डायरेक्टली ऐसे ना कर थोड़ा घुमा के पूछा हो, लेकिन मतलब सेम है। तो इस क्वेश्चन को दो से तीन तरीके से पूछता है, ठीक। समझ में आया क्वेश्चन का मतलब? क्वेश्चन का मतलब यह है कि एम हेमेल ने फ्रेंच जो भाषा है उसके अध्ययन पर ध्यान ना देने के लिए भैया कह रहा है किसको दोषी ठहराया था। तो किसे दोषी ठहराया था, ध्यान से समझना कि M Hamel blamed himself, M Hamel ने स्वयं को दोषी ठहराया, एज वेल एज साथ ही साथ द पेरेंट्स यानी माता पिता को, फॉर, ठीक, इग्नोरेंस यानी क्या है, मतलब इग्नोरेंस का मतलब क्या होता है भैया, मतलब इग्नोर करने के लिए, उससे मतलब नजर ना, मतलब कहते हैं ध्यान ना देने के लिए, ऑफ स्टडीज यानी अध्ययन पर। कह रहा है ही ब्लेम्ड, उन्होंने दोष लगाया द पेरेंट्स यानी माता पिता पर, बिकॉज क्योंकि दे हैड वांटेड, ठीक, they had wanted their children to work on the farm to earn some money. भैया उन्होंने माता पिता पर भी आरोप लगाया। क्यों लगाया? क्योंकि कह रहा है they had wanted their children, क्योंकि वो चाहते थे कि उनके बच्चे क्या है, वर्क ऑन फार्म, खेतों में काम करें, टू अर्न सम मनी, कुछ पैसा कमाने के लिए। होता है ना कि आज के टाइम पर भी वैसे माता पिता की भाई किसी के गलत नहीं होते, लेकिन कभी कभार होता है स्थिति ऐसी हो जाती है, ठीक, या फिर जिनके घर में एकदम अनपढ़ लोग रहते हैं तो बस उनको लगता है कि पैसा कमाना बस यही जिंदगी में सब कुछ है, बिना मतलब का हम इनको इतना पढ़ाएंगे ऊंची कक्षाओं में और बिना मतलब का पैसा खराब होगा। इससे अच्छा कि भैया पढ़ने की उम्र में इनको लगा दो काम पे, धीरे धीरे एक्सपीरियंस होगा। तो आज भी पुराने ख्याल वाले लोग हैं। तो वही कह रहा है भैया, सबसे पहले तो यह कहा कि एम हेमेल ने स्वयं को दोषी ठहराया और साथ ही साथ भैया क्या किया, अध्ययन के प्रति इग्नोर करने के लिए माता पिता को भी दोषी ठहराया। फिर कह रहा है ही ब्लेम्ड द पेरेंट्स, उन्होंने माता पिता को दोषी ठहराया क्योंकि they had wanted their children, क्योंकि वो चाहते थे कि उनके जो बच्चे हैं खेतों में काम करें, टू अर्न सम मनी, कुछ पैसा कमाने के लिए। आगे कह रहा है भैया कि M Hamel blamed himself, M Hamel ने स्वयं को भी दोषी ठहराया, मतलब टू मने भी, यानी एम हेमेल ने भी मतलब ने स्वयं को भी दोषी ठहराया, as he made as he made the children work in the garden, क्योंकि उन्होंने क्या किया था, बच्चों को, उन्होंने बच्चों से क्या है बगीचे में काम करवाया, and gave them a holiday, और उन्हें छुट्टी दे दिया, when he wanted to go fishing, जब वो क्या है मछली पकड़ना चाहते थे। समझ में आया? कह रहा है कि एम हेमेल ने भी, मतलब एम हेमेल ने स्वयं को भी दोषी ठहराया। क्यों ठहराया भैया? क्योंकि वे बच्चों से क्या है बगीचों में काम करवाया, भाई उन्होंने बच्चों से बगीचे में काम करवाया और उन्हें छुट्टी दे दिया, ठीक है, जब वो क्या है मछली पकड़ना चाहते थे, यानी उस वक्त, ठीक है ना, जिस वक्त भैया वो मछ-, मछली पकड़ना चाहते थे उस वक्त उन्होंने क्या किया, छुट्टी कर दिया, ठीक है। तो यही चीज है, ठीक। तो यहां पे समझ में आ गया कि एम हेमेल ने, ठीक, पढ़ाई पर उचित ना ध्यान देने के लिए किसे दोषी ठहराया, तो सबसे पहले माता-पिता को दोषी ठहराया। क्यों? क्योंकि उनके जो माता-पिता हैं वो चाहते थे कि बच्चे क्या हैं खेतों में काम करें और कुछ पैसा कमाएं। फिर उसके बाद इन्होंने खुद को भी दोषी ठहराया क्योंकि उन्होंने बच्चों से खेतों मतलब बगीचे में काम करवाया, जब मतलब उस समय क्या है उनको छुट्टी दे दिया जिस वक्त वो मछली पकड़ना चाहते थे, ठीक। तो समझ में आ गया भैया कि इस क्वेश्चन का आंसर आपको किस तरह से लिखना है। तो बड़ा ही सिंपल सा सारा आंसर है भैया, ठीक, इसीलिए हम अच्छे से एक्सप्लेन करके बता रहे हैं, हिंदी में अनुवाद करके बता रहे हैं ट्रांसलेशन के साथ, ताकि हमारे प्यारे रसगुल्लों को समझ में आ जाए। चलिए छाप लीजिए इसको भी, हो गया ना। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं भाई। अगला क्वेश्चन क्या है, ध्यान से समझना बच्चों। कह रहा है कि what happened when church clock struck 12, यानी जो चर्च की घड़ी थी जब उसमें 12 बजे थे तो उस वक्त क्या हुआ था। यानी जो चर्च की घड़ी थी भैया उसमें जब 12 बजे तो उस समय क्या घटना घटी थी, तो वही लिखा था कि जब चर्च की घड़ी ने 12 बजाए तब क्या हुआ था, ठीक।
तो चलिए समझना है। देखिए जब चर्च की घड़ी में बारह बजे तो उसी समय कुछ मैटर हो जाता है। मैटर क्या होता है ध्यान से सुनिएगा भैया। द मोमेंट यानी उस क्षण, द चर्च क्लॉक स्ट्रक ट्वेल्व, जब घड़ी में क्या, चर्च की घड़ी में बारह बज गए, जब चर्च की घड़ी घड़ी में बारह बज गए, the Prussian army came to take over, उसी समय जो प्रुशियन मतलब पर्सियन या प्रुशियन जो सेना थी उनका आक्रमण हो गया। ठीक है, M Hamel stood up, M Hamel खड़े हुए and wanted to tell something, और कुछ बताना चाहते थे यानी कुछ कहना चाहते थे, but his voice was choked, लेकिन उनकी जो आवाज थी वो निकल ही नहीं पाई, यानी आवाज बंद हो गई एकदम से। और ही गैदर्ड हिज स्ट्रेंथ, उन्होंने अपनी शक्तियों को इकट्ठा किया, and wrote on the board, और उन्होंने बोर्ड पर लिखा एज लार्ज, इतना बड़ा, एज ही कुड, जितना वो कर सकते थे। लिखा क्या, वाइव वाइव ला फ्रांस, यानी vive la France and dismissed the school, और स्कूल की छुट्टी कर दिया बाबू। ठीक है ना, वाइव ला फ्रांस का मतलब ही होता है फ्रांस जिंदाबाद। ठीक, देखिए समझ में आ गया ना भैया, कह रहा है कि जब घड़ी में बारह बजे तो उस समय क्या हुआ, तो जब घड़ी में बारह बजे देन उसी टाइम पर्सियन की जो पर्सियन सेना थी भैया उनका आक्रमण हो जाता है, यानी उस समय वो आ जाते हैं, कब्जा कर लेते हैं स्कूल में। ठीक, फिर उसके बाद ये जो एम हेमेल थे ये कुछ कहना चाहते थे, ये कुछ कहना चाहते थे, खड़े होते हैं और कुछ बोलना चाहते हैं, लेकिन जो इनकी आवाज है वो निकल ही नहीं पाई, इनकी इनकी आवाज जो एकदम से बंद हो गई। फिर आगे कह रहा है कि उन्होंने अपनी पूरी शक्तियों को, क्योंकि भैया उस समय जो क्षण था बड़ा ही मतलब अजीब था, ठीक, ये फिर क्या है, धीरे धीरे साहस करके पूरी अपनी ताकत के साथ उठते हैं, फिर उसके बाद रख जो मेज से उठाते हैं चाक, चाक उठाते हैं और बोर्ड पर लिख देते हैं कि फ्रांस जिंदाबाद। और इतना भाई वही चीज कह रहे हैं, इतना बड़ा लिखते हैं जितना कि वो लिख सकते थे, यानी इतना बड़ा सा लिख दिया भैया जितना उनके क्षमता थी, तो उतना बड़ा लिख दिया फ्रांस जिंदाबाद एंड डिसमिस्ड द स्कूल, और स्कूल की छुट्टी कर दिया भैया। ठीक, तो समझ में आ गया बच्चों। तो बड़ा ही प्यारा सा मतलब ये भी मतलब क्वेश्चन है। ये क्वेश्चन भी बात करें एनसीईआरटी बेस्ड है भैया, और आपके बोर्ड एग्जाम 2022 में और 24 में भी आया है। ठीक, ये 2000 अगर हम बात कर लें भैया तो 2022 में और 24 में दोनों में पूछा है। ठीक है ना, अब ऐसा नहीं है कि एक बार आया तो नहीं आएगा, अरे काहे नहीं आएगा भाई, चैप्टर है, क्वेश्चन रिपीट होंगे, सेट इतने ज्यादा बनते हैं, पांच से सात सेट बनते हैं, तो हर सेट में तो नहीं लेकिन किसी ना किसी में तो आएगा। अब भैया इसके लिए हमको तैयार करना भी पड़ेगा। समझ में आ गया इसका मतलब क्या है, एकदम सरल से सरल तरीका है, इससे आसान नहीं होगा रसगुल्लों। चलिए इसको छाप लीजिए भाई।
हो गया बच्चों, चलिए आगे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर चार। क्वेश्चन नंबर चार क्या है भैया, ध्यान से सुनना। कह रहा है कि what had been put up on the bulletin board. देखिए कह रहा है कि बुलेटिन बोर्ड पर क्या सूचना लिखी गई थी या लगाई गई थी। ठीक, होता है ना कि जैसे भैया स्कूल है, कॉलेज है, दफ्तर है, कहीं भी चले जाओ, वहां पर क्या है एक सूचना पट्ट होता है, तो मतलब एक बड़ा सा ऐसा बोर्ड लटकाया होता है, तो उस पर सूचना लिख दिया जाता है कि इतने से इतने तारीख छुट्टी है, या फिर इतना सब मतलब ये टीचर सब्जेक्ट इस टाइम चलेगा, या फिर मतलब कुछ ना कुछ उसमें कि नेक्स्ट आने वाले टाइम में कब छुट्टी है, तो वो कोई ना कोई सूचना उसमें लिखी रहती है और बच्चे उसको आराम से पढ़ लेते हैं। तो वही चीज है कि सूचना पट पर क्या सूचना लगाई गई थी, वही कह रहा है कि what had been put on put up on the bulletin board, यानी जो सूचना पट है थी उस पर क्या सूचना लगाई गई थी। तो सूचना क्या लगाई गई थी, तो भैया कहानी हमने आपको बता दिया, तो कहानी से आप आराम से समझ जाएंगे कि क्या सूचना लगाई गई थी। चलिए देखते हैं क्या सूचना लगाई गई थी। ठीक, चलिए देखिएगा यहां पर क्या है, an order that had come from Berlin had been put up on the bulletin board. मतलब एन ऑर्डर मतलब ऑर्डर, ठीक, that had come come from Berlin, कि बर्लिन से एक सूचना आई थी, एक ऑर्डर आया था, एक फरमान आया था। कह रहा had been put on the bulletin board, जो सूचना पट पर लगाई गई थी। ठीक, यानी बर्लिन से आया एक फरमान ही क्या है, सूचना पट पर लगाया गया था। अब फरमान क्या था भैया, द ऑर्डर वाज, और फरमान ये था दैट कि फ्रॉम द नेक्स्ट डे, कि अगले दिन से only German would be taught in the school of Alsace and Lorraine. देखिए क्या कह रहा है भैया, कहा गया कि अगले दिन से स्कूल में, किस स्कूल में, कहाँ के स्कूल, हमने बताया स्कूल कहाँ स्थित था, शुरू में ही बताया अल्सास और लारेन क्षेत्र में। तो बताया गया भैया कि अल्सास व लारेन क्षेत्र में या अल्सास व लारेन के स्कूल में नेक्स्ट डे से यानी अगले दिन से केवल और केवल जर्मन टीचर ही अब क्या है स्कूल में पढ़ा सकेंगे। ठीक, आगे लिखा द न्यू टीचर यानी नए अध्यापक फ्रॉम जर्मन यानी जर्मन से वुड ज्वाइन, ज्वाइन करेंगे स्कूल यानी स्कूल को फ्रॉम द फॉलोइंग डे यानी अगले दिन से। यानी जर्मन के आए टीचर यानी जो जर्मन टीचर थे वही अब अगले दिन से स्कूल ज्वाइन करेंगे, बाकी सब टीचर की छुट्टी। तो भैया ये तो हमने कहानी में भी शुरू में बता दिया था आपको, ठीक है ना। तो समझ में आ गया बच्चों, तो ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है रसगुल्लों।
मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर है। तो यहां पर समझ में आ गया भैया क्या कह रहा है, समझ में हमने पूरा बताया ना, आप केवल हिंदी में समझ जाइए, उसके बाद तो अनुवाद ऐसे बना बना कर लिख सकते हैं। सूचना यही थी ना कि भैया यहां पर है कि बर्लिन से आया आदेश क्या है, सूचना पट पर लगाया गया था। सूचना ये था, ठीक, द ऑर्डर वाज, यानी सूचना यही था कि फ्रॉम द नेक्स्ट डे, कि अगले दिन से only German would be taught in the school of Alsace and Lorraine, कि फरमान यही था कि अल्सास और लारेन के स्कूल में अगले दिन से केवल और केवल जर्मन ही पढ़ाया जाएगा, ठीक है ना, केवल और केवल जर्मन भाषा ही पढ़ाई जाएगी। फिर आगे कह रहा है कि the new teacher for German, यानी जर्मन के नए टीचर क्या है, अगले दिन से क्या स्कूल को ज्वाइन करेंगे। ठीक, समझ में आया कि क्या सूचना लगाई गई थी। चलिए इसको भी जल्दी से छाप लीजिए, हो गया ना। चलिए आगे चलते हैं भाई, क्वेश्चन नंबर पांच। क्वेश्चन नंबर जो पांच देखिए, ये भी इंपॉर्टेंट है, ये क्वेश्चन भी काफी इंपॉर्टेंट है। What did M Hamel write on the black board with piece of chalk. ठीक, कह रहा है कि चाक के टुकड़े से, चाक के टुकड़े से एम हेमेल ने ब्लैक बोर्ड पर क्या लिखा। इस क्वेश्चन की बात करें भैया तो ये क्वेश्चन भी अगर हम देखें 2021 में, 22 में, 23 में और 24 में ये क्वेश्चन भी पूछा गया था। तो यूं कह सकते हैं कि ये क्वेश्चन भी आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलिए देखिए क्वेश्चन क्या कह रहा है, बोल रहा है कि भैया एम हेम, देखिए ये तो अगर याद हो पहले भी इस टाइप का एक बताए हैं, तो सेम उसी से मिलता जुलता है, यूं कह ले वही वाला है। यहां पर कहा गया है कि एम हेमेल ने चाक के टुकड़े से श्यामपट पर, ठीक है, यानी ब्लैक बोर्ड पर क्या लिखा था। तो लिखा क्या था, अभी बताया था ना भैया, वाइब, ठीक, याद है कि नहीं, कि फ्रांस जिंदाबाद, ठीक, तो वही चीज आया था। तो यहां पर लिखेंगे कि M Hamel faced the black board, यानी एम हेमेल ने क्या किया भैया, वो ब्लैक बोर्ड के सामने खड़ा हो, मतलब खड़े होते हैं, एंड रोट द फ्रेज, ये एक वाक्यांश लिखा, वाइव ला फ्रांस, कि फ्रांस की जय हो, फ्रांस जिंदाबाद या फ्रांस की जय हो, as big as he could, यानी इतने बड़े अक्षरों में लिखा जितना वो लिख सकते थे। आगे कह रहा है कि दीज वर्ड्स मींट, इस शब्द का मतलब होता है कि लॉन्ग लिव फ्रांस, यानी फ्रांस क्या है भैया, लॉन्ग लिव, देखिए यहां का मतलब है लॉन्ग लिव, लॉन्ग का मतलब फ्रांस जिंदाबाद, हमने पहले भी बताया। एंड सोप्ड, ये दिखाता है हेमेल्स, यानी हेमेल्स के स्ट्रांग लव, यानी दृढ़ प्रेम को, फॉर हिज कंट्री, उनके देश के प्रति, एंड हिज डीप पैट्रियोटिज्म, और उनके गहरे देशभक्ति को। मतलब जो उन्होंने लिखा, ये जो लिखना है वो क्या है, एम हेमेल के अपने देश के प्रति एक दृढ़ प्रेम और गहरी देशभक्ति को दिखाता है। भाई जब लिख देते हैं कि फ्रांस जिंदाबाद, तो कहीं ना कहीं भैया इससे उनके अंदर के मतलब देश प्रेम की भावना और साथ ही साथ मतलब देश से प्रेम की भावना को दिखाता है कि उनको अपने देश से कितना अधिक प्रेम है और उनको अपनी भाषा से कितना अधिक प्रेम है। और होना भी चाहिए भैया यही। और इसमें मतलब ये कहते भी हैं, कभी कभार आता है कि ये संदेश क्या देते हैं, तो आप बनाकर लिख सकते हो कि भैया इनका कहना है कि हर एक व्यक्ति को अपनी मातृभूमि से प्रेम करना चाहिए, साथ ही साथ वहाँ की भाषा से प्रेम करना चाहिए और अपनी भाषा को सदैव सुरक्षित रखना चाहिए और यही हमारा कर्तव्य है। तो कभी कभार आता है कि भैया उन्होंने क्या संदेश दिया, तो यही संदेश होता है ना उनका। ठीक है, समझ में आ गया ना। फिर से एक बार समझ लीजिए कि एम हेमेल ब्लैक बोर्ड के सामने खड़ा होते हैं, यानी खड़े होते हैं। फिर उन्होंने एक वाक्यांश लिखा कि वाइब ला फ्रांस, यानी फ्रांस की जय हो या फ्रांस जिंदाबाद, as big as he could, और इतने बड़े अक्षरों में लिखा जितना वो लिख सकते थे। फिर कह रहा this words mean, इस वर्ड का मतलब होता है कि love long live France, France की जय हो, and showed Hamel's strong love, और ये क्या है, एम हेमेल के क्या है, दृढ़ प्रेम और अपने देश के प्रति गहरे देशभक्ति को दर्शाता है। ठीक, तो इतना लिखना होगा। चलिए जल्दी से इसको भी छाप लीजिए। हो गया भैया। तो बस आज के इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद है मेरे प्यारे रसगुल्लों को अच्छे से सारे क्वेश्चन आंसर समझ में आ गए होंगे। अगर वीडियो पसंद आई हो भैया तो प्यार से लाइक ज़रूर कर देना, और नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए ताकि ऐसे मज़ेदार टॉपिक आप तक रेगुलर पहुंचते रहें। Love you, bye bye, take care. और हाँ, एक प्यारा सा कमेंट कमेंट बॉक्स में छोड़ दीजिएगा, कंजूसी बिल्कुल नहीं।